दोस्तों रिलायंस पावर की बात करें, यहाँ पे एक के बाद एक लगातार बहुत सारी गुड न्यूज निकल के आ रही है। रिलायंस पावर का मैनेजमेंट लगातार कोशिश कर रहा है कि जल्द से जल्द पूरे कर्ज के जंजाल से बाहर निकला जाए और इसी को लेकर एक बड़ा सेटलमेंट किया है करीब 1032 करोड़ का। तो पूरी खबर को अच्छे से समझेंगे और जानने की कोशिश करेंगे क्या इस समय रिलायंस पावर में निवेश का मौका बनता है, जो मार्केट एक्सपर्ट है उनकी क्या राय निकल के आ रही है रिलायंस पावर को लेकर। अगर आप समझे, पिछले कई सालों से लगातार मैंने कहा है कि रिलायंस पावर के अंदर पोटेंशियल है कि यह स्टॉक एक बड़ा मल्टीबैगर बन सकता है, क्योंकि अनिल अंबानी की कोशिश है कि इस कंपनी को फिर से टॉप पे लाया जाए। बहुत पुरानी कंपनी है, ग्रीन एनर्जी के प्रोजेक्ट करती है, लेकिन इस कर्ज के जंजाल में ऐसे फंसे कि जो प्राइस इसकी थी पाँच सौ रुपये का जो आईपीओ लाया हुआ शेयर था वो एक रुपये पे आ गया, बिल्कुल कौड़ियों के भाव में। लेकिन एक रुपये से भी इसने लोगों को मल्टी बैगर रिटर्न दिया है। अब आगे की क्या रणनीति बन सकती है वो जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले बाजार की बात कर ले तो आज बाजार में हमने काफ़ी शानदार तेजी दी। बीएसई सेंसेक्स 72,996 के स्तर पे क्लोजिंग दी, जहाँ पे 526 पॉइंट की ज़बरदस्त तेजी थी, यानी point seven three percent upper closing दिया बाजार ने। और ये बाजार के लिए काफ़ी बड़ा शुभ संकेत है कि यहाँ पे अभी भी गिरावट का इतना बड़ा माहौल नहीं है। निफ्टी एनर्जी की बात करें, यहाँ पर भी काफ़ी अच्छी तेजी थी, 38,691 के स्तर पे 261 पॉइंट की तेजी थी, यानी point six eight percent upper Nifty energy ने क्लोजिंग दी आज। अब रिलायंस पावर की बात करें तो स्टॉक की शुरुआत पॉजिटिव हुई 28.45 पर, क्लोजिंग थी कल की 27.60 पर, इंट्राडे में 28.50 का हाई बना और जो लो है वो 26.60 का है। तो पिछले कई दिनों की ज़बरदस्त तेजी के बाद आज प्रॉफिट बुकिंग आ गई, लेकिन निचले लेवल से स्टॉक ने फिर एक शानदार तेजी की संभावना दिखाई है और पॉजिटिव क्लोजिंग हुई है, ये काफ़ी अच्छी बात है। तो 27.75 के आसपास क्लोजिंग हुई, जहाँ पे 0.54% की तेजी देखने को मिली, लगभग आधा परसेंट की तेजी। आज वॉल्यूम में बहुत भारी उछाल देखने को मिला है, यानी जम के बड़े फंड हाउस ने यहाँ पे कुछ प्रॉफिट बुकिंग भी है और काफ़ी अच्छी खरीदारी भी हुई है। अब आप वॉल्यूम देख ही सकते हो, पिछले एक महीने पहले इसका 1 करोड़ का डिलीवरी बेस काम हुआ, 1 वीक पहले 2 करोड़ का डिलीवरी बेस काम था और कल 74 लाख का सिर्फ काम हुआ डिलीवरी बेस। इसके पीछे वजह की डायरेक्ट सर्किट लग रहा था, आज सर्किट खुला, लोगों को मौका मिला यहाँ पे अपनी पोजीशन को बदलने का। तो 4 करोड़ का आज वॉल्यूम हुआ है, पूरे बाजार में काफ़ी अच्छा वॉल्यूम रहा। अब इसकी परफॉर्मेंस को देखें तो 19 मार्च को स्टॉक 22.80 के आसपास था, जहाँ पे 1.7% की गिरावट हुई। 20 मार्च की बात करें तो 23.90 के आसपास स्टॉक आया, जहाँ पे 5% का अपर सर्किट लगा। 21 मार्च को स्टॉक आ गया 25.05 के आसपास, जहाँ पे 5% का फिर से अपर सर्किट लगा। और 22 मार्च को स्टॉक आ गया 26.30 के आसपास, जहाँ पे हमें फिर से 5% का अपर सर्किट देखने को मिला। और 26 मार्च को स्टॉक 27.60 के आसपास आ गया 5% के अपर सर्किट के साथ, यानी लगातार 4 ट्रेडिंग सेशन में अपर सर्किट लगा, यानी 20% की तेजी सिर्फ 4 ट्रेडिंग सेशन में दिखी थी। और ऐसे में प्रॉफिट बुकिंग तो लाजमी है जो आज आ गई।
अब यहाँ पे जो बड़ी गुड न्यूज निकल के आ रही है, रिलायंस पावर ने अपनी दो सब्सिडीज कंपनी का जो कर्ज था उसका सेटलमेंट कर दिया है। करीब 1023 करोड़ का ये कर्ज जिसका सेटलमेंट किया गया है। तो रिलायंस पावर ने जो एक्सचेंज को जानकारी दी है उसमें उनका कहना है कि उनकी दो सब्सिडीज कंपनी का जो सेटलमेंट है वो ऑथम इन्वेस्टमेंट के साथ में हो चुका है। जो एक देख सकते हैं कि इसका पूरा आने वाले समय में एक के बाद एक जो गुड न्यूज़ की ये संभावना बननी शुरू हो चुकी है। तो रिलायंस पावर लिमिटेड की जो सब्सिडीज कंपनी है कलई पावर प्राइवेट लिमिटेड और रिलायंस क्लीन जेन लिमिटेड, इन्होंने एक डेट सेटलमेंट एग्रीमेंट साइन किया है रिलायंस कमर्शियल फाइनेंस के साथ में, जो एक सब्सिडीज कंपनी है Authum investment and infrastructure limited की। तो Reliance commercial finance limited Reliance group की ही कंपनी थी, लेकिन इन्होंने ऑथम इन्वेस्टमेंट फर्म को ये बेची है कंपनी अपने कर्ज को चुकाने के लिए, क्योंकि आपने देखा होगा रिलायंस कैपिटल का हिस्सा थी, रिलायंस कैपिटल भी, भी नीलाम हुई है, बहुत सारी कंपनियां जो अनिल अंबानी की नीलाम हुई है। तो यहाँ पे ये जो डेट एग्रीमेंट साइन करके इन्होंने वो एक बड़ा सेटलमेंट कर लिया यहाँ पे। तो यहाँ पे टोटल जो डेट सेटलमेंट किया गया वो one thousand twenty three crore का है, दोनों कंपनियों का जो कर्ज था। और इससे पहले ऑलरेडी हम कल के वीडियो में डिस्कस कर चुके कि 45 मेगावाट का विंड प्रोजेक्ट है जो महाराष्ट्र का इनका प्रोजेक्ट है, J S W renewable energy के साथ में इन्होंने सेटलमेंट कर लिया और 132 करोड़ रुपए का वहाँ से भी इनको फंड मिला और आज 1023 करोड़ का एक बड़ा डेट का सेटलमेंट कर लिया। यानी कंपनी बहुत तेज़ी से अपने सारे कर्ज को चुकाने की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। दिसंबर 2023 में देखो कि कलाई पावर ने अपने जो टोटल जो डेवलपमेंट राइट्स है वो बेचे थे 1200 करोड़ का जो megawatt hydro electric power project था अनुचार Arunachal Pradesh T H D S India limited को 128 करोड़ में। और आप देख सकते हो ये जो लगातार डेट सेटलमेंट हो रहा है उसके माध्यम से कंपनी कर्ज मुक्त होना चाहती है और लगातार अपने कुछ एसेट बेच के कंपनी कर्ज के जंजाल से बाहर निकलना चाहती है। इससे पहले इन्होंने DBS bank, ICICI bank और एक्सिस बैंक के साथ में भी एक डेट सेटलमेंट कर लिया है, जिससे इन कंपनियों का सारा जो कर्ज है वो चुकाने की कंपनी तैयारी शुरू कर चुकी है। तो रिलायंस पावर पूरी तरह से डेट फ्री होना चाहती है और आप देख सकते हो कि 31 मार्च 2024 तक कंपनी पूरे कर्ज के जंजाल से बाहर निकल जाएगी और पूरी तरह से कर्ज मुक्त हो जाएगी। तो अब आप देख सकते हो कि जो आउटस्टैंडिंग डेट है इस समय 700 करोड़ के आसपास है, जो लग रहा है कि जल्द ही कंपनी पूरी तरह से इस कर्ज को भी चुका देगी। अब यहाँ पे रिलायंस पावर को लेकर टिप्स टू ट्रेड के ए आर रामचंद्रन के हिसाब से दिख कर जो कहना है उनका कि स्टॉक इस समय बुलिश जोन में दिखाई दे रहा है और जो इसका सपोर्ट लेवल है 26.30 के आसपास है, इसका रेजिस्टेंस 29 का है। 29 को क्रॉस कर लिया तो 34.40 तक जाने की संभावना बन रही है, यानी स्टॉक की नई हाई बनने की संभावना बन रही है। अब यहाँ पे देखो कि आनंद राठी के जिगर एस पटेल का कहना है कि स्टॉक का जो सपोर्ट है वो 26.35 के आसपास है, रेजिस्टेंस 28.50 का है और एक बार 28.50 को क्रॉस कर लिया तो फिर 32.65 तक जाने की संभावना बन रही है। तो यहाँ पे आने वाले समय इसकी जो ट्रेडिंग रेंज होगी वो 25 से लेकर 32.65 के आसपास रह सकते कुछ समय के लिए, यह जिगर एस पटेल का कहना है। अब यहाँ पे रिलायंस पावर को लेकर स्टॉक बॉक्स की तरफ से कहा गया है कि कंपनी लगातार बहुत सारी मेहनत कर रही है और मार्केट एक्सपर्ट जो कह रहे हैं कि रिलायंस पावर ने पिछले दिनों आईसीआईसीआई बैंक, एक्सिस बैंक और डीबीएस बैंक के साथ में सेटलमेंट कर लिया है। कंपनी अपने कर्ज को पूरी तरह से खत्म करेगी और ऐसे में आने वाले समय इसकी प्राइस डेफिनेटली बढ़ सकती है और आने वाले समय इसकी संभावना बनेगी, क्योंकि अभी फिलहाल आईडीबीआई बैंक के साथ में ही इनका खाली सेटलमेंट बाकी है। तो स्टॉक बॉक्स के हिसाब से स्टॉक अट्रैक्टिव लग रहा है और आने वाले समय कुछ और अच्छी गुड न्यूज देखने को मिल सकती है। दूसरी तरफ देखें तो यहाँ पे चॉइस ब्रोकिंग के सुमित बगड़िया के हिसाब से रिलायंस पावर में खरीदारी की संभावना बन रही है। इसकी जो करंटली जो एक प्राइस रेंज दिखे तो 22 से 30 के बीच में दिखाई दे रही है और एक बार आप देखें तो स्टॉक यहाँ से बढ़ा 30 से ऊपर तो 34 तक जाने की संभावना बन रही है। तो यहाँ पे 30 को पार करने की जरूरत है, 30 को पार करते ही 34 तक जा सकता है। तो फिलहाल आप देखें तो इसमें स्टॉप लॉस लगाने की उन्होंने सलाह दिया बाईस रुपये के आसपास। बाईस रुपये का स्टॉप लॉस लगा के आप इसमें निवेश करेंगे तो आपको 34 का टारगेट देखने को मिल सकता है। तो कुल मिला के रिलायंस पावर में तेजी की संभावना बन रही है। रिलायंस पावर लगातार अपने कर्ज को कम करी है, बहुत जल्द कर्ज मुक्त हो जाएगी। ये सारी बातें साबित करी है कि रिलायंस पावर में खरीदारी का ये सही मौका है। लेकिन जैसे कि पिछले दिनों बहुत ज़बरदस्त तेजी बनी है, चार ट्रेडिंग सेशन में बीस प्रतिशत की तेजी बनी है, कुछ प्रॉफिट बुकिंग जरूर आएगी, लेकिन फिर यहाँ पे अपर सर्किट की संभावना बनेगी। एंट्री के लिए भी मौका अच्छा बनता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि अभी फिलहाल अपने जो फ्रेश हाई बने थे उससे अभी भी स्टॉक नीचे है, तो यहाँ पे एंट्री की जा सकती है। अब एक बार हम इसके पिवट लेवल को चेक कर लेते हैं, तो यहाँ से अगर गिरावट होती है तो 23 का पहला सपोर्ट है, ये सपोर्ट टूटा तो स्टॉक आपको 21 तक जाता हुआ दिखाई दे सकता है। गिरावट और बढ़ी तो फिर 19.88 यानी 20 से नीचे स्टॉक जा सकता है। तो ये पॉसिबल तभी है जब बाजार में काफ़ी बड़ी गिरावट हो, लेकिन इस समय ऐसी संभावना इसमें काफ़ी कम दिखाई दे रही है। पॉजिटिव माहौल बना तो 27 का फर्स्ट रेजिस्टेंस है, ये रेजिस्टेंस पार हो गया तो स्टॉक आपको 28 तक जाता हुआ दिखाई देगा और एक बार 28 को क्रॉस किया तो फिर 31 तक जाने की संभावना है। तो यहाँ पे आज देखो कि इंट्राडे में 28 तक स्टॉक जाके आ चुका है, नहीं सेकंड रेजिस्टेंस को भी इसने पार किया, यानी स्टॉक तेजी से आगे बढ़ने को तैयार है। ऐसे में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर यहाँ पे बहुत अच्छा पैसा कमा सकते हैं, क्योंकि आपको ये ध्यान होना चाहिए कि 2008 के पहले जब इसका आईपीओ आया था उस समय इसकी प्राइस 500 के आसपास रखी गई थी। अभी भी इसकी फेस वैल्यू टेन रुपीज़ है, ये पूरा स्टॉक है फेस वैल्यू टेन रुपीज़ के साथ में। आने वाले समय में निकट भविष्य में ये फिर से 500 का टारगेट दिखाने की ताकत रखता है, क्योंकि सरकार ने ग्रीन हाइड्रोजन मिशन लॉन्च किया है और सोलर पावर और विंड पावर के माध्यम से बिजली बनती है, उसका ग्रीन हाइड्रोजन में उसको कन्वर्ट किया जाएगा पानी के माध्यम से गुजार के, और ऐसे में इस कंपनी का फ्यूचर ब्राइट है। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए मौका अच्छा है, खरीदारी करनी चाहिए। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर बड़े ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.